Welcome back dear students. आज की इस video में हम lymphocyte कवर करेंगे। lymphocyte कितने टाइप की होती है, बेसिक इंट्रोडक्शन करेंगे टी lymphocytes का, और एक बेसिक सा मैकेनिज्म देखेंगे कि वो कैसे काम करती है। मतलब कि हम ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे आज के इस लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर में हम थोड़ा सा उसको मैकेनिज्म को डीप में करेंगे, ठीक है। तो देखिए lymphocytes जो है students, it is mainly of three types. One is natural killer cells, then second is T cells, and third one is B cells. Natural killer cell जो होती है इनेट इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है स्टूडेंट्स, और ये हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। ओके, तो नेचुरल किलर सेल हमारा ऑलरेडी हो चुका है। आज की इस video में हम बात करेंगे T cells की। जो T cell है और बी सेल है, ये दोनों ही acquired Immunity प्रोवाइड करती है। That is very important thing, both provides acquired immunity. और दोनों की दोनों जो सेल्स हैं ये एंटीजन स्पेसिफिक सेल्स हैं। ये बहुत तरह के, लाखों तरह के एंटीजन्स को पहचान सकती है और फिर उस सेल को किल करवा देती है। तो आज का हमारा जो मेन फोकस रहेगा that is on T cells. सबसे पहले बात करते हैं T cell के ओरिजिन की, कि बनती कहाँ पे है। So like other cells, T cell भी बोन मैरो के अंदर बनती है। बाकी सेल्स भी हमने बात की थी बोन मैरो के अंदर बनती है, स्टेम सेल से, ये भी बोन मैरो में बनती है। बट बोन मैरो में बनने के बाद में ये जाती है थाइमस के अंदर। Now the question is that कि थाइमस में क्यों जाती है। सो स्टूडेंट्स, थाइमस जो है वो इनका ट्रेनिंग सेंटर है। जैसे कि आर्मी में सेलेक्ट होने के बाद ट्रेनिंग के लिए भेजा जाता है जवानों को, तो वैसे ही थाइमस के अंदर T cells को भेजा जाता है ताकि इनकी स्पेसिफिक ट्रेनिंग की जा सके। अब सवाल ये है कि किस तरह की ट्रेनिंग होती है इनकी। तो इनको वहाँ पे सिखाया जाता है, आ, मतलब कि थाइमस के अंदर T cells को ये सिखाया जाता है कि सेल्फ एंटीजन कौन सा है और नॉन सेल्फ एंटीजन कौन सा है।
ठीक है, क्योंकि एंटीजन तो हमारी बॉडी के अंदर खुद के भी एंटीजन होते हैं और वो एंटीजन जो बाहर से एंटर करते हैं लाइक बैक्टीरिया, वायरस, तो वो बाहर वाले एंटीजन है जिनको हम नॉन सेल्फ एंटीजन बोलते हैं, लेट मी राइट पैथोजन वगैरह। ठीक है, तो इनको बताया जाता है कि भाई ये वाले एंटीजन तो हमारे खुद के हैं, इनको नुकसान नहीं पहुंचाना है, ये हमारे खुद के हैं, बट जो नॉन सेल्फ एंटीजन है जो बाहर से आते हैं आपको सिर्फ उनको डिस्ट्रॉय करना है। ठीक है, इस चीज़ को बोलते हैं इनकी training. So these are specific in their function, इसीलिए हम बोलते हैं कि T cells और b cells क्या होती है, these are specific in their function. All right, अब इनका थोड़ा सा डायग्राम देखते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, अगर मैं एक ये राउंड सी सेल बनाऊं तो इनका जो न्यूक्लियस है काफी लार्ज साइज का इनका न्यूक्लियस होता है, a big big nucleus. Okay, so this is their big nucleus. Granules इनके अंदर प्रेजेंट नहीं होते हैं और इनके सरफेस पे एक खास तरह का रिसेप्टर प्रेजेंट होता है। ध्यान दीजिएगा इस बात पे, सभी फोकस कीजिए। इनके सरफेस पे एक खास तरह का रिसेप्टर प्रेजेंट होता है जिसको बोलते हैं T C R, that is T cell receptor. यानी कि हर T cell के, एक बात का विशेष ध्यान रखना, हर T cell के सरफेस पे जो TCR प्रेजेंट होता है वो एक अलग तरह के एंटीजन को पहचान सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि आपकी बॉडी के अंदर लाखों T cells हैं और हर एक T cell अलग तरह के एंटीजन को पहचान सकती है। ठीक है, तो क्योंकि बैक्टीरिया पैथोजन ये भी लाखों तरह के हैं, तो जो भी आएगा तो अलग-अलग तरह की T cell होगी, मतलब उनका जो T cell receptor होगा वो अलग-अलग तरह के एंटीजन को डिटेक्ट करेगा। तो ये एक वेरी इंपॉर्टेंट थिंग है यहाँ पे। ठीक है, बाकी T cell जो है बहुत नखरे वाली सेल है, बहुत नखरे होते हैं इसके। जब इसको कोई मैक्रोफेज या कोई न्यूट्रोफिल इसको एक्टिवेट करने जाती है तो ये बड़े नखरे मारती है। मैक्रोफेज या मान लीजिए डेंड्रिटिक सेल इसके पास जाती है या कोई बी सेल जाती है T cell को ये बताने के लिए भाई हमने एंटीजन को पकड़ा हुआ है, आप एक्टिवेट हो जाओ, जल्दी से एक्टिवेट नहीं होती है। तो मैं आपको समझाऊंगा वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में, सेकंड पार्ट में मैं समझाऊंगा कि इसके किस तरीके के नखरे होते हैं। अब हम बात करते हैं T cell के क्लासिफिकेशन की। देखिए स्टूडेंट, T cell जब बोन मैरो से बनके निकलती है तो दो तरह की T cells होती है। एक होती है टी हेल्पर सेल्स, जिनको टी एच सेल भी बोल देते हैं, टी हेल्पर सेल्स, और दूसरी होती है T cytotoxic cells. Okay, T helper cell का एक और नाम है, इनको सी डी फोर सेल्स भी बोलते हैं। These are also called C D four या सी डी फोर प्लस भी बोल देते हैं कई बार, C D four plus cells क्यों बोलते हैं, इसका रीज़न मैं आपको मैकेनिज्म में समझाऊंगा आगे चल के। और टी साइटोटॉक्सिक सेल का भी एक और नाम है, इनको C D eight plus cell बोल देते हैं। ओके, क्योंकि इनके पास एक खास तरह का प्रोटीन होता है जो फोर्थ नंबर पे फाइंड आउट किया गया था। सी डी का मतलब होता है क्लस्टर ऑफ डिफरेंशिएशन, एक खास तरह का प्रोटीन होता है जो इनके सरफेस पे पाया जाता है। तो ये सी डी फोर काम क्या करता है, कहाँ पे प्रेजेंट होता है, ये सारी की सारी चीज़ें मैं आपको आगे चल के समझाऊंगा। अभी बस इतना सा ध्यान रखना है कि सी, टी हेल्पर सेल का दूसरा नाम है सी डी फोर सेल्स और टी साइटोटॉक्सिक सेल्स का काम है सी का नाम है सी डी एट सेल्स। अब जो टी हेल्पर सेल्स हैं ये आगे दो मेन तरह की होती है। These are mainly of two types. One is T helper zero cell. अब सबसे पहले मैं टी हेल्पर जीरो सेल के बारे में बताता हूँ आपको। टी हेल्पर जीरो क्यों बोला? क्योंकि अभी तक ये अपने मकसद से अनजान है, अभी तक इसको कुछ नहीं पता है। ये किसी न किसी सिग्नल की वेट कर रही है। जब इसको कोई सिग्नल मिलेगा टी हेल्पर जीरो सेल को, तो आगे चल के ये दो तरह की सेल बनाती है। एक बनाती है टी हेल्पर वन सेल और दूसरी होती है T helper two cell. Okay, मैंने क्या बताया आपको कि जब टी हेल्पर जीरो सेल को कोई सिग्नल मिलेगा तब इसको पता चलता है इसका मकसद क्या है, इसकी ज़िंदगी का मकसद क्या है। और उसके बाद ये रिक्वायरमेंट के हिसाब से या केमिकल सिग्नल के हिसाब से दो तरह की सेल बना सकती है, टी हेल्पर वन सेल बना सकती है या टी हेल्पर टू सेल बना सकती है या दोनों ही बना सकती है। तो एक तो ये हुआ। एक होता है students T regulatory cells, T regulatory cells, और इन्हीं को टी सप्रेसर सेल भी बोलते हैं। ठीक है, एक और नाम है इनका टी थ्री सेल्स। तो ये क्या करती है, as the name indicating, regulatory या सप्रेसर, मतलब कि जब T cells का के कारण immune response ज़्यादा हो जाता है तो ये immune response को डाउन कर देती है। ठीक है, इनका काम क्या है, immune response को कम कर देना, डाउन रेगुलेट करना। ऑल राइट, अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। टी हेल्पर जीरो सेल के बारे में बताता हूं अब मैं आपको। देखिए टी हेल्पर जीरो सेल, जैसा कि मैंने बताया कि ये अभी अपने मकसद से अनजान है। ठीक है, तो इसको सिग्नल कहाँ से मिल सकता है? इसको सिग्नल देने वाली सेल हो सकती है मैक्रोफेज। हमेशा हम मैक्रोफेज को चश्मे लगाते हैं, ध्यान रखिएगा। ठीक है, बड़ी डेंजरस सेल होती है। तो या तो इसको मैक्रोफेज आकर के सिग्नल देगी या फिर एक और सेल हो सकती है, that is natural killer cell.
that is, this is natural killer cell, ठीक है। जब इसको इनमें से कोई भी सेल सिग्नल देगी या एंटीजन को इनके सामने रिप्रेजेंट करेगी, तब टी हेल्पर जीरो सेल सिग्नल के हिसाब से दो तरह की सेल में डिवाइड हो सकती है, ठीक है। एक तो होगा टी हेल्पर टू सेल और एक होगी टी हेल्पर वन सेल। सबसे पहले बात करते हैं टी हेल्पर टू सेल की। ये क्या करेगी, देखिए टी हेल्पर टू सेल क्या करती है, बी सेल को एक्टिवेट कर देती है। मैं आपको अभी एक ओवरव्यू दे रहा हूं कंप्लीट कॉन्सेप्ट का, अभी मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूं, ठीक है ना, ताकि आपका बेसिक क्लियर हो जाए। फिर जब मैं डिटेल में जाऊंगा तो आपको चीज़ें ईजिली समझ में आ जाएगी। तो टी हेल्पर टू सेल क्या करेगी, ये सिग्नल भेजेगी। किसको सिग्नल भेजेगी, बी सेल को सिग्नल भेजेगी। तो यहाँ पे एक छोटी सी बी सेल हम बना देते हैं, ये लीजिए, like this, this is our B cell. Okay, B cell activate होते ही बी सेल सिक्रेट करती है एंटीबॉडीज। एंटीबॉडीज जो होते हैं स्टूडेंट्स वाई शेप्ड प्रोटीन्स होते हैं। एंटीबॉडीज क्या होते हैं, these are Y shaped proteins, antibodies. Okay, अब ये एंटीबॉडीज क्या करते हैं, मान लीजिए कोई एक्स्ट्रा सेल्यूलर पैथोजन आ गया है, मतलब कि सेल्स के बीच में अगर कोई पैथोजन है। सो यहाँ पे मैं एक डायग्राम बना के आपको ये सिचुएशन भी समझाता हूँ। For example these are cells, these are cells, normal cells, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। और मान लीजिए इन सेल्स के बीच में कोई पैथोजन आ गया, this is a pathogen. Okay, तो एंटीबॉडीज क्या करेंगी, ये एक्स्ट्रा सेल्यूलर जो पैथोजन है इसको ऑप्सोनाइज कर देगी। ऑप्सोनाइज का मतलब क्या होता है, इसको चारों तरफ से ऐसे कवर कर देंगे, लाइक दिस, लाइक दिस, चारों तरफ से इसको घेर लिया, पकड़ लिया चारों तरफ से, किल नहीं करेंगी। मैं हमेशा बताता हूँ antibodies never kill a pathogen, antibodies never kill a pathogen. तो ये चारों तरफ से इसको घेर लेगी। अब इसका फायदा क्या होगा, जब भी किसी पैथोजन के चारों तरफ एंटीबॉडीज चिपकी होती है तो फैगोसाइटिक सेल्स उसको ईजिली इनगल्फ कर जाती है। यानी कि जब मैक्रोफेज इसके पास में आएगी तो मैक्रोफेज को बड़ा मज़ा आता है इस तरह की सेल्स को खाने में। तो मान लीजिए ये एक मैक्रोफेज है, मैक्रोफेज क्या करेगी, इसको इनगल्फ कर जाएगी। जैसे कि आपको एक तो सूखी रोटी खिलाई जाए, एक बटर लगा के खिलाई जाए तो बटर वाली रोटी आपको खाने में मज़ा आता है, या उसके पास ऊपर जैम लगा दिया जाए तो आपको मज़ा आता है। वैसे ही जब पैथोजन के ऊपर ये एंटीबॉडीज़ लग जाती है तो ये वैसी ही है जैसे कि जैम लगा हुआ आपका कोई भी टोस्ट होता है वैसे, ठीक है, वो ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो मैक्रोफेज को बड़ा मज़ा आता है इस तरह के पैथोजन को खाने में जिनके चारों तरफ एंटीबॉडीज़ लगी हुई हो। यानी कि जो ओवरऑल इसका फेगोसाइटोसिस है वो इंक्रीज हो जाएगा और इस तरीके से एक पैथोजन किल हो जाता है। तो आपको समझ में आया कि एंटीबॉडीज की हेल्प से टी हेल्पर टू सेल क्या कर रही है। टी हेल्पर टू सेल यहाँ पे एक्स्ट्रा सेल्यूलर पैथोजन से लड़ने में हेल्प कर रही है। एक्स्ट्रा सेल्यूलर पैथोजन से, या मैं लिख सकता हूँ एक्स्ट्रा सेल्यूलर इन्फेक्शन के अगेंस्ट फाइट करने में T helper two cell help करती है। कैसे हेल्प करती है? बी सेल को एक्टिवेट करके करेगी, जिससे एंटीबॉडीज रिलीज होंगे और एंटीबॉडीज जा करके पैथोजन के चारों तरफ चिपक जाएंगे, जिसको बोलते हैं ऑप्सोनाइजेशन। क्या बोलते हैं? ऑप्सोनाइजेशन। और ऑप्सोनाइज्ड पैथोजन को कौन खा जाएगा फिर? मैक्रोफेज उसको इनगल्फ कर जाएगी, बिकॉज मैक्रोफेज को अच्छा लगता है। मैक्रोफेज के पास स्पेशल रिसेप्टर होते हैं ऐसे पैथोजन को खाने के लिए जो ऑप्सोनाइज्ड हैं। ऑलराइट, ये एक कॉन्सेप्ट हुआ हमारा। अब बात करते हैं, ये तो था एक्स्ट्रा सेल्यूलर इन्फेक्शन, बट अगर इन्फेक्शन सेल के अंदर हो जाए तब क्या होगा? अब अगेन अभी तक यहाँ पे सेल के अंदर इन्फेक्शन नहीं था, सेल से बाहर इन्फेक्शन था। अब मान लीजिए कि ये कोई सेल है, ठीक है, और इस सेल के अंदर इन्फेक्शन हो गया है, सेल बहुत परेशान है, बहुत दुखी है, this is an infected cell. अब टी हेल्पर वन सेल हेल्प करती है, तो टी हेल्पर वन सेल कैसे काम करेगी? ये क्या करेगी? सबसे पहले टी साइटोटॉक्सिक सेल को एक्टिवेट करेगी। It will activate T cytotoxic cell, TC cell, ठीक है। तो यहाँ पे एक टी साइटोटॉक्सिक सेल हम बनाते हैं, और टी साइटोटॉक्सिक सेल बड़ी खूंखार सेल है, इसको मारने के अलावा कुछ नहीं आता। लीजिए, ये बन गई हमारी टी साइटोटॉक्सिक सेल, और इसके हाथ में देते हैं एक अच्छे वाली गन, लीजिए, ठीक है। तो ये टी साइटोटॉक्सिक सेल क्या सिक्रेट कर रही है? ये स्पेशल एंजाइम्स सिक्रेट करेगी इन्फेक्टेड सेल के ऊपर। कौन कौन से एंजाइम सिक्रेट करेगी? टी साइटोटॉक्सिक सेल दो एंजाइम सिक्रेट करती है स्टूडेंट्स। वन इज परफोरिन, पहले भी बता चुका हूं, परफोरिन्स जो सेल मेम्ब्रेन के अंदर छेद कर देंगे, यानी कि इन्फेक्टेड सेल के अंदर ऐसे पोर क्रिएट कर देंगे। और उसके बाद में सेकंड एंजाइम होगा ग्रेनजाइम्स, ग्रेनजाइम्स, ओके। ये ग्रेनजाइम्स सेल के अंदर जाके विस्फोट करेंगे, बॉम्ब के जैसे होते हैं, ठीक है। तो उससे ये कंप्लीट इन्फेक्टेड सेल ही डिस्ट्रॉय हो जाएगी, complete infected cell will be destroyed. So यहाँ पे आपने देखा कि टी साइटोटॉक्सिक सेल ने क्या किया, इंट्रा सेल्यूलर पैथोजन को किल किया है। किसको? इंट्रासेल्यूलर पैथोजन को। सो लिख देते हैं हम ताकि आपका कंसेप्ट क्लियर रहे।
इंट्रा सेल्यूलर पैथोजन के अगेंस्ट फाइट करने में ये हेल्प करती है। तो ये चीज़ आपकी अब क्लियर हो चुकी है कि जो टी हेल्पर टू सेल थी वो एक्स्ट्रा सेल्यूलर इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करती है एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करवा के, और जो टी हेल्पर वन सेल है वो इंट्रासेल्यूलर पैथोजन से फाइट कर, करने में हेल्प करती है टी साइटोटॉक्सिक सेल को एक्टिवेट करवा के। ठीक है, ये एक ओवरव्यू हुआ। अब हम बात करते हैं जर्नी की, टी हेल्पर सेल की जर्नी की बात करते हैं। चलिए, जर्नी ऑफ T cell. तो जैसा कि मैंने आपको बताया T cell बनती कहाँ पे है, ये बनती है बोन मैरो के अंदर। So let's make a bone, this a bone, और इसके अंदर है this is area is bone marrow, alright. तो बोन मैरो के अंदर जो स्टेम सेल प्रेजेंट होती है, बोन मैरो के अंदर जो स्टेम सेल या जिसको मदर सेल भी आप बोल सकते हो, ये प्रोड्यूस करती है T cell. Okay, so let me make a T cell. All right, this is T cell produced by stem cell. अब मैं एक सर्कुलेटरी सिस्टम आपको बेसिक सा बना लेता हूं ताकि आपको और अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए, अब T cell हमारी जो बोन मैरो से बनती है, बोन मैरो से निकलने के बाद में सबसे पहले ये एंटर करती है ब्लड के अंदर। ठीक है, ब्लड से होते हुए उसके बाद में ये जाएगी थाइमस के पास में। मान लीजिए here is the thymus, this is what thymus. और थाइमस क्या है? Thymus is the training centre, thymus is the training centre. Training क्यों जरूरी है? अब मान लीजिए ऐसा तो नहीं है कि आर्मी में किसी की भर्ती हुई और भर्ती होते ही उसको बॉर्डर पे भेज दिया, नहीं, पहले उसको ट्रेनिंग देंगे, उसको सारे वेपन चलाए चलाने सिखाते हैं, उसको बताते हैं कि कौन दुश्मन है कौन दोस्त है, उसको पूरी ट्रेनिंग देते हैं, फिर ही उसको बॉर्डर पे या लड़ाई में भेजा जाता है। बिल्कुल वैसे ही T cells को भेजा जाएगा ट्रेनिंग सेंटर में, जहाँ पे इनको ये सिखाया जाएगा कि सेल्फ एंटीजन कौन सा है और नॉन सेल्फ एंटीजन कौन सा है।
तो जब यहाँ पे इनकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद में अब इनको पता है, इनको सारे वेपन चलाने आते हैं, इनके सारे एंजाइम्स रेडी हैं, उसके बाद में ये वापस सर्कुलेशन में जाएगी और सर्कुलेशन से होते हुए ये पहुंचेगी अपने घर। जैसे कि उनको आर्मी वालों को अलग अलग क्वार्टर दे दिए जाते हैं रहने के लिए, वैसे ही इनको भी अलग से क्वार्टर मिलता है। तो इनका क्वार्टर जानते हो क्या है? इनको मिलता है लिम्फ नोड। लिम्फेटिक वेसल के अंदर जो बीच बीच में जो ऐसे बने होते हैं, राउंड राउंड स्वेलिंग्स होती है, these are lymph nodes. Okay, अब T cell की ट्रेनिंग हो चुकी है कंप्लीट, तो T cell एंटर करेगी लिम्फ नोड के अंदर और आराम से यहाँ पे रेस्ट करेगी। तब तक रेस्ट करेगी जब तक इसको कोई सिग्नल ना मिल जाए किसी इन्फेक्शन वगैरह का, ठीक है। सो एक तरीके से जो लिम्फ नोड है वो क्या हुआ, लिम्फ नोड जो है वो T cell का घर है, home. Are you getting my point? Thymus is the training centre, lymph node is the home. ऐसे ध्यान रखिएगा आप, चीज़ें याद रहेंगी आपको। तो ये सोई पड़ी है अपने घर में आराम से, लिम्फ नोड में सोई पड़ी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मान लीजिए कहीं पे किसी टिश्यू के अंदर कोई इन्फेक्शन हो गया तो क्या होगा? सो, मान लीजिए यहाँ पे कोई टिश्यू है, this is a particular tissue, ये मैंने सेल्स बनाई हैं अलग अलग बॉडी की, ठीक है ना, these are our body cells, और यहाँ पे हो गया इन्फेक्शन। तो यहाँ पे कुछ पैथोजेंस हम दिखा देते हैं like this, these are what, these are pathogens. तो जब भी पैथोजन एंटर करते हैं सबसे पहले हमें पता है इनेट इम्यूनिटी काम करती है, और इनेट इम्यूनिटी के अंदर कौन होती है, इनेट इम्यूनिटी में होती है हमारी मैक्रोफेजेस। तो सबसे पहले यहाँ पे जो भी मैक्रोफेज प्रेजेंट होगी, ठीक है, मैक्रोफेज जो चश्मे वाली सेल होती है हमारी, मैक्रोफेज क्या करेगी, इनको इनगल्फ करेगी और इसको अपने सरफेस पे उठा लेगी, यानी कि अपने सिर पे उठा लेगी। अब ये मैक्रोफेज पहुंचेगी कहाँ पे पहुंचेगी, लिम्फ नोड में पहुंचेगी, और यहाँ पे आने के बाद में ये लीजिए लिख बना देते हैं हम, मैक्रोफेज पहुंच गई, और यहाँ पे आने के बाद में T cell को बताएगी कि भाई ऐसे ऐसे इन्फेक्शन हो गया है, ठीक है। जब T cell को मैक्रोफेज के जरिए सिग्नल मिलेगा, अब T cell क्या करेगी, डिफ्रेंशिएट करेगी और बहुत सारी T cells बना लेगी यहाँ पे, lot of T cells. This is called T cell proliferation, this thing is called T cell proliferation. मतलब कि T cell अपनी संख्या बढ़ा रही है, क्योंकि भाई उनको पता है ना प्रॉब्लम हो गई है तो संख्या बढ़ानी जरूरी है, आर्मी तैयार करनी जरूरी है। तो सबसे पहले T cell ने अपनी कॉपीज बनाई बहुत सारी, this is called T cell proliferation. और उसके बाद में होगा डिफ्रेंशिएशन।
डिफ्रेंशिएशन का मतलब क्या है? मतलब कि वो एक स्पेशल पर्पज के लिए अपने आप को रेडी करेगी, ठीक है। डिफ्रेंशिएशन का मतलब होता है किसी काम के लिए स्पेसिफिक हो जाना। तो ये T cell प्रोलिफरेशन और डिफरेंशिएशन मैं आपको नेक्स्ट video में बिल्कुल डिटेल में समझाऊंगा और इसका मैकेनिज्म समझाऊंगा कि ये कैसे होता है। अभी बस इतना सा ध्यान रखना है कि उन्होंने अपनी संख्या बढ़ाई है और वो तैयार हो चुकी है, और अब क्या करेगी, T cell खुद पहुंच जाएगी मौकाए वारदात पे, यानी कि यहाँ पे पहुंच जाएगी। ये लो भाई, हमारी T cell पहुंच चुकी है इन्फेक्शन वाली साइट पे। सारी की सारी T cell यहाँ पे पहुंचेंगी और उसके बाद में इन पैथोजन्स की बैंड बजा देंगी, ठीक है। So all pathogen will be killed by different mechanism. वो मैकेनिज्म मैं आपको नेक्स्ट video में समझाऊंगा। तो ये होता है, इस टाइप से एक T cell काम करती है। तो I hope कि एक बेसिक मैकेनिज्म आपको समझ में आ गया। अब आपको नेक्स्ट video जिसमें डिटेल्ड मैकेनिज्म करेंगे आपको ईजिली समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you so much.